तो नेस्ट जो ट्रांस्पोर्ट नंबर की डिटर्मिनेशन का जो मैथड है वो है मूविंग बाउन्डरी मैथड ओके आपको दिख रहा होगा यहां पे कि जिस तरह का एकुप्मेंट हम यूज करते हैं मूविंग बाउन्डरी मैथड में ओके यह रहा फॉर फाइन अब इ कि दो इलेक्ट रोड लगे हुए होते हैं दो इलेक्ट रोड में जो नगा होगा होता यह पर प्लेटिनम का फ्लेट का ऑके तो यह जो है क्या है हैं यह प्लेटिनम का फ्लेट transfer करते हैं दूसरा ज़ो यहां पर एल्लेक्रोड लगा होता है यह वाला एलैक्रोड यह जहां की छड़ के क्ण आपको क्या करना है च्दव का त्राइशर और दो मितने Fast खैएं प्ली प्ल्स की आपनेसे वे मदे वह दो सुल्योशन दोच एक हैं तर आप क्या करना है है आपको तो उसके लिए हमने एक solution लिया है HCl, इस HCl में जो H plus है, ठीक है, उसका आपको transport number निकालना है, तो उसको निकालने के लिए आप फिर एक solution लेते है cadmium chloride, यहाँ पर जो cadmium chloride है, वो as indicator solution यूज हो रहा है, क्या indicator solution की तरह यूज हो रहा है, तो यहाँ पर जब आप इस cell में HCl और cadmium भरेंगे, तो उनकी concentration कुछ इस तरह से होनी चाहिए, कि HCl का billion जो है, वो हलका रहे, ताकि वो उपर की तरफ रहे, ठीक है, और cadmium जो है, यहाँ पर नीची की तरफ रहे, तो इस starting में, जब यहाँ पर जो भरते हैं, आप HCl और cadmium chloride का solution, तो starting में जो इसकी boundary लगी हुए होती है, जहाँ पर दोनों विलेन एक दूसरे से separate रहते हैं, वो boundary यह होती है, स्टार्टिंग वाली, ठीक है, जब कोई electrolysis नहीं हुआ है, कोई electron का अभी गमन नहीं हो रहा है, उस time के boundary यहाँ होती है, इसके ऊपर वाला जो है, पूरा आपका क्या रहता है, HCl का solution और नीचे पूरी तरह cadmium chloride का solution यहाँ पर रहता है, अब आपको यह cadmium chloride के लिया, तो यहाँ पर दूसरे भी ले सकते हो, पर उसमें आपको ध्यान रखना होगा, कि आपको ऐसा electrolytic indicator solution यूज़ करे, कि जिसका speed जो है, cation का, वो H plus की तूलना में धीमा होता है, आप भी ले सकते हो, ठीक है, तो यहाँ तो basically, जो यह cadmium 2 plus है, इसकी जो speed है, move करने की, इसकी speed जो है, वो कम होती है, H plus की तूलना में, और यह होने भी चाहिए, moving boundary method में, जो reference या indicator की तरह use हो रहा है, उसका जो ketion है, उसकी speed कम होनी चाहिए, जिसका अभी गमना निकालना है, उसकी तूलना में, ठीक है, तो यहाँ पे यह इस तरह से इनकी speed भी matter करती है, और एक important condition और क्या है, कि दोनों में जो anion है, यानि कि जो indicator है, जो main solution है, जिसका अभी गमना निकालना है, उन दोनों में जो anion है, वो same रहने चाहिए, जो है वह सेम रहने को चाहिए यहां पर नसले करP इसके हैं तो कि पहली सिर्ड क्या है techn क्या है इक ही कि तो प्यूरी कंदिशनने अब्दिशन अकाई तो आपको solution लेना होगा HCL लिया यह इस फॉर्म में रहता है इस फॉर्म में इसके लिए आपने क्या लिया कोई ऐसा solution लिया जिसका क्या NIN जो है वो same हो same NIN density अगर कहे density तो cadmium chloride की density जादा हो नीचे यह HCL से ताकि यह क्या नीचे की तरफ रहे या HCL ऊपर की तरफ रह सके ठीक है इसके अलावा जो speed of कैटायन है वो हमेशा H plus का ज्यादा होना चाहिए cadmium 2 plus से ठीक है तो यह सारी conditions है यहां पर कि यह इस तरह से होना चाहिए अब यहां पर देखेंगे हम यहां पर कि यह जो पूरा हमने system दे रखा है उसको आगे फिर किस से जोड़ते हैं उसको आगे हमने battery से जोड़ रखा है हर जगे जो हमने देखा है तो यह पूरा इस तरह से system हमारा जूड़ा होता है अब आप इसमें करते हैं धारा प्रवाहित ठीक है तो जैसे ही आप धारा प्रवाहित करेंगे यह H+, और ये tapon 2+, क्या करेंगे, ये move करेंगे इस cathode की तरफ, ये क्या move करेंगे, इस cathode की तरफ और जो chloride है दोनों के, वो कहां move करेंगे अनोर की तरफ, तो क्यूंकि जो है NIN वो तो same है, ठीक है, NIN हमारे same है, इसलिए उनकी speed भी same होंगी, NIN सेम तो स्पीड भी सेम होगी दोनों की तो यहाँ पे तो हम compare कर नहीं सकते ठीक है पर क्यूंकि यहाँ पे हमने कहा कि H प्लस की स्पीड ज़्यादा है केलियम 2 प्लस से तो यहाँ पे जो हमारा पहला जो यहाँ पे कहते है कि division देखने को मिला था यहाँ पे दोनों solution के बीच में यह आप देखेंगे कि time के साथ क्या करता है उपर की तरफ move करता है क्यूंकि hydrogen H प्लस यहाँ पर बहुत तेजी से आगे बढ़ते है और उसके पीछे पीछे जो है वो cadmium 2 प्लस भी बढ़ता है तो यहाँ पे finally यहाँ पे आके यह दिखता है division बाद में तो यहाँ पे क्यूं दिख रहा है क्यूंकि बहुत सारे H प्लस आयन जो है वो यहाँ पे deposit हो चुके है बहुत सारे H प्लस आयन जो है वो cathode की तरफ move किये है ठीक है cadmium भी किया है पर क्यूंकि वो वहां तक इतना तेज इसे पहुंच नहीं पाएगा क्यूंकि cadmium की speed कम है तो ज्यादा तर यहाँ पे क्या H प्लस move किये है ठीक है तो अब यहाँ पे दिखना है कि concentration में जब यहाँ से जब क्या यहाँ से यहाँ तक मूब हुए तो यह जो एरिया था इसमें भी तो concentration change होई होगी ना इस एरिया में कितनी concentration थी वो concentration H प्लस की deposit हो गई यहाँ पे तो हमें फिर चेक करना है कि यहाँ जो भी concentration होगी वो ही deposit होई है इधर क्योंकि इतना मूब किया है पहले H प्लस कहां तक था पहले H प्लस हमारा HCL solution हमारा यहाँ तक था फिर electrolysis की बाद यहाँ तक आया तो यह पूरे एरिया में जितनी HCL की concentration होगी या फिर एक तरह से कहें H प्लस की concentration होगी वो सारी इधर मूब की ठीक है तो यह concentration हमें एक बार पता चल जाएं तो हम आरांग से H का अभी हमाना निकाल सकते हैं तो उसके लिए तो पहले फिर इस एरिया का में वोल्यूम निकालना पड़ेगा कि इस एरिया में solution कितना था हमारे पर्स वोल्यूम बेसिकली जो है आप किससे निकाल सकते हैं A से B यहां पर यह एरिया है A से A डैश से हटा है यह B B डैश तक पहुचा है ठीक है B B डैश तक पहुचा है और यह जो आपको एरिया निकालना है यहां पर आपको वोल्यूम निकालना है इस A से A A डैश से B B डैश के बीच का वोल्यूम तो volume निकालने के लिए पहले तो यहां से यहां तक का length कितना है distance कितना है तो उसको हम length से measure करेंगे ठीक है तो length कितना है वो check कर लेंगे उसके बाद यहां का area कितना इसका cross-sectional area कितना है ठीक है तो cross-sectional area को हम लिख लेंगे A तो L into A करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा इस particular area में कितना volume था Scl का वो हमें यहां से पता चल जाएगा ठीक है अब volume पता करने के बाद जो है इस area में Scl की concentration कितनी थी वो पूरा अभी volume तो भले कितना भी हो ठीक है volume तो 100 भी हो सकता है पर उसकी उसमें कितना solute भूला हुआ है उससे decide होगा ना कि कितनी concentration है ठीक है अब हमें पता करनी है concentration और उसे gram तुल्यांग में अगर चेक करना हो तो Hcl की सांदृता इस area में कितनी होगी Hcl की concentration Hcl की concentration हमने मान दो ली थी C by 1000 ग्राम इक्वेलेंट ग्राम इक्वेलेंट पर लीटर ठीक है concentration कितने थी इतनी थी नॉल्मली हमने इतने ली थी पर इस volume में कितनी होगी तो हम उसको multiply कर देंगे V से क्या कर देंगे V से multiply कर देंगे तो इस particular area में या इस particular area में जितना भी हमारे solution का volume था वो volume में actual की concentration कितनी होगी वो हमें इस formula से जो है वो पता लग जाएगा ठीक है तो overall जो हम hcl के concentration के लिए formula यूज करेंगे वो होगा हमारा V की value कितनी थी L into A और उसके बाद concentration है C by 1000 ग्राम equivalent पर लीटर इतनी concentration उस particular area में A A से B B तब move की है ठीक है तो यह तो है इसकी concentration अब हम कहते हैं कि हमने फेराडे लों में एक चीज पड़े थी कि एक ग्राम तुल्यांख या फिर वन ग्राम equivalent फेराडे लों यहां पर इसलिए मैं न पढ़ाया आपके कोस का हिस्सा नहीं है वो पर यह हज के use में आ रहा है ठीक है तो एक ग्राम equivalent हमने वहां पढ़ा था कि एक ग्राम एक ग्राम equivalent एक फेराडे के बराबर होता है किसके बराबर होता है एक ग्राम equivalent एक फेराडे के बराबर होता है ठीक है तो यहां पर हम कहेंगे तो फिर यह भी तो क्या है concentration ही है न तो इतनी concentration भी तो इतने फेराडे के बराबर होगी तो हम कहेंगे lac by 1000, gram equivalent यह भी तो gram equivalent ही है, किसके बराबर होगी? lac by 1000 ऐख दाउजन फेराड़े के बराबर होगी, clear? तो यहां से आपको क्या समझ में आ रहा है कि इतनी concentration, इतनी विद्यूत की मात्रा कैरी करती है अब आपको पता हो तो हमने लास्ट वीडियो में ही देखा है कि जो अभी का मंनांग होता है उसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है कि किसी पर्डिकुलर इलेक्ट्रोड के आसपास उस पर्डिकुलर इलेक्ट्रोलाइट की कंसेंट्रेशन में कितनी कमी हुई है या फिर उसकी कंसेंट्रेशन यहां पर कितनी कमी हुई है ठीक है तो वह कमी कितनी है जो वहां से चली गए वह कमी है ठीक है तो यह क्या है LAC by 1000 उसके बाद फॉर्मुला क्या था उसकी कमी अपॉन टोटल विध्युत की मात्रा ठीक है तो यहां पर हम लिखेंगे Q एक दूसरा फॉर्मुला यहां पर यूज होता है अभी कमनाग के लिए अगर आपको निकालना हो तो मैंने जब प्रांस्पूर्ट नंबर बढ़ाया था तो यहां पर हम कहेंगे है एच प्लस द्वारा मैं लिख रहे हूं इंगलिश में कैरी की गई विध्युत की मात्रा कैरी की गई विध्युत की मात्रा अपॉन टोटल विध्युत की मात्रा यहार से यह ज़्यादा इसी है ठीक है तो यह फॉर्मला आप यहां पर यूज कर सकते है कि एच प्लस द्वारा कैरी की गई विध्युत की मात्रा कितनी है जो इसकी कांसेंट्रेशन थी इतनी ही कांसेंट्रेशन ने जो है विध्युत की इतन बहुत यहां से क्या निकल जाएगा ल, A, C, 1000 इन्टु टोर्टल विध्वित की मातरा थीक है बस यहां से आपने H plus के लिए निकाल दिया अगर आपको क्या निकालना है अगर आपको C, L के लिए निकालना है तो आराम से निकाल सकते है क्या करेंगे 1-lac by 1000 into q ठीक है तो यह तरीके हैं यह तो method है जिससे आप किसी भी आयन या इलेक्ट्रोलाइट के आयन के लिए क्या ट्रांस्पोर्ट नंबर काल्कुलेट कर सकते हैं ओके थैंक्यू